उधर हरियाणा में निकाय चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज हो गई हैं। सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी जीत के दावे ठोक रही है, लेकिन जनता के मुद्दे क्या हैं, जनता किन मुद्दों पर वोट डालेगी, इसी को लेकर Ratia से जनता टीवी संवाददाता अशोक ग्रोवर की रिपोर्ट देखिए।
19 जून को स्थानीय निकाय चुनाव होने जा रहे हैं, जिसमें Ratia नगर पालिका प्रधान पद का चुनाव इस बार डायरेक्ट होने जा रहा है। Ratia में महिला ओपन सीट है, इसको लेकर 26,336 के करीब मतदाता अपने मत का प्रयोग करेंगे। सतारह वार्डों के मतदाता इस दिन अपने मत का प्रयोग करेंगे और चेयरमैन चुनेंगे। शहर के अनेकों मुद्दे हैं, मेरे साथ इस वक्त शहर के काफी लोग मौजूद हैं, उनसे जानता हूं कि शहर के लोगों की क्या-क्या समस्याएं हैं और कैसा उन्होंने चेयरमैन चुनना है, क्या-क्या लोगों को उम्मीदें हैं इस बार। हाँ, क्या नाम क्या आपका?
मेरा नाम जी विजय कुमार है, वार्ड नंबर ग्यारह Ratia से पूर्व पार्षद हूँ।
हम्म, ये बताएं, शहर के मुद्दे हैं, किस तरह का आप चेयरमैन चुनना चाहते हैं इस बार?
हम तो चेयरमैन ऐसा चुनना चाहते हैं कि इस Ratia नगर पालिका के बहुत बड़े भारी भरकम मुद्दे हैं। सबसे बड़ा मुद्दा है नगर पालिका की एनओसी का, उसके बाद मुद्दा है नगर पालिका की लिमिट का, उसके बाद मुद्दा है नगर पालिका के विकास कार्यों का, उसके अंदर मुद्दा है जो नगर पालिका की फायर ब्रिगेड की गाड़ी का। नगर पालिका Ratia में नाप शनाप खर्चे कर रही है और नाप शनाप सड़कें बना रही है।
कहने को तो ये नगर पालिका का चुनाव है, नगर पालिका, लेकिन ये चुनाव मैं ये कहता हूँ कि जो नगर पालिका का चेयरमैन बनेगा, चेयरपर्सन बनेगी, पहली बार ओपन, काफी सालों के बाद ओपन सीट आई है, उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेवारी हो जाएगी। उसको सिर्फ नगर पालिका का काम नहीं करना पड़ेगा। कहने को तो नगर पालिका का चुनाव है, लेकिन जब वो चेयरपर्सन बनेगा तो उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेवारी आने वाली है, क्योंकि ये सीट काफी सालों के बाद ओपन आई है, उसको सारे काम करवाने पड़ेंगे नगर पालिका के अलावा भी। उसको, यानी मेरा कहने का मतलब है कि जो प्रधान बनेगा उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेवारी आने वाली है, हर काम करवाना पड़ेगा, उसको थाने में भी जाना पड़ेगा, उसको दूसरों के जो पंचायती फैसले होते हैं झगड़ों में भी जाना पड़ेगा, लोग उनके पास आएंगे, एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी देना, देनी पड़ेगी।
बाजार में पहले जो समस्या थी, हमारी सड़क की समस्या थी, वो विधायक जी से हमने बाजार के सभी लोग मिले और हमारी सड़क का निर्माण हुआ। और अभी एक जो महिला शौचालय की समस्या थी वो भी टेंडर पास हो चुका है, अभी आचार संहिता लगने के कारण अभी वो बीच में अटका पड़ा है। और अभी हमारे को एक स्ट्रीट लाइटों की जरूरत है बाजार में।
पहली तो ऐसी है जी, एक तो तीस साल हो गए हमारे को भी दुकान करते हुए, एक तो लेडीज शौचालय है जो वो बन, हम मांग रखेंगे और जो भी कैंडिडेट वोट मांगने आएगा। और और Ratia वासियों को मैं ये कहूँगा भी पहले तो एक बहुत अच्छा लीडर चुने। ये पहली बार मौका है कि ओपन जनरल जो एक कैंडिडेट चुन के आना है, चाहे वो लेडीज है जेंट्स है, चलो इस बार लेडीज आई हैं तो हम निवेदन करेंगे कि ये पहला काम जो लेडीज समझ सकती है कि शौचालय जो है बाजार में लगभग दो तीन तो बनने चाहिए।
समस्या ये है <clears throat> कि वार्ड में जैसे है कि हर शहर में मतलब शहर में हर जगह पार्क तो बना दिए गए हैं जी, लेकिन कोई पौधे लगाने वाला नहीं है, उसकी देखभाल करने वाला नहीं है, हर तरफ गंदगी है जी।
अभी आपने सुना कि शहर के लोगों ने एक ही डिमांड की है कि समस्याओं का तो बिल्कुल अंबार है, समस्याएं इतनी हैं, भले ही वो स्ट्रीट लाइटों की हो, सफाई व्यवस्था की हो, दमकल विभाग की गाड़ी की कमियों की हो, इसके अलावा अनेकों समस्याएं हैं। अब देखना ये होगा कि 19 जून को शहर के जो नागरिक हैं वो अपने मतदान का प्रयोग कर किस तरह की चेयरमैन चुनते हैं। अशोक ग्रोवर, Janta TV, Ratia.